गुड मॉर्निंग, मैं आशा अपने गार्डन में आपका स्वागत करती हूँ। आप लोग कैसे हैं? आज मैं आपको बताऊंगी हाइब्रिड गुड़हल को कौन सा प्रिय फर्टिलाइज़र है जिसको देने से वह बहुत ही खुशनुमा रहता है और भर भर के फूल देता है और जो रोगग्रस्त फूल होते हैं वो ठीक हो जाते हैं। रोगग्रस्त जो ब्रांच होती हैं, पत्तियां होती हैं, सब ठीक हो जाती हैं। तो उसको देना प्लांट के लिए बहुत ज़रूरी होता है प्लांट के लिए। तो उसको आप देंगे तो भर भर के फूल आएंगे, जितनी भी कलियां हैं वो फूल बन के ही गिरेंगी, पत्तियों का पीलापन दूर हो जाएगा। तो आप जानते ही होंगे कि गुड़हल का जो पौधा होता है हाइब्रिड, उसको एसिडिक मिट्टी बहुत प्रिय है। तो इसीलिए समय समय पर ऐसा खाद मैं डालती हूँ जिससे हमारा पौधा स्वस्थ रहता है। तो आपको भी मैं बताने वाली हूँ कि आप वो फर्टिलाइज़र डालेंगे तो अच्छे से फूल आएंगे फ्रेंड, और वो उस पत्तियां भी स्वस्थ रहेंगी, पौधा भी स्वस्थ रहेगा, जिसका उपयोग मैं हर महीने करती हूँ। वो आपको भी मैं बताने वाली हूँ, जिसको डालते ही आपको अच्छे फ्लावर मिलेंगे और पौधा स्वस्थ रहेगा। जो हमारे किचन में मिलेगा और बिल्कुल फ्री का है, उसका जिसका कोई कास्ट नहीं। तो लिक्विड खाद है नींबू का रस, मात्र एक चम्मच डालते ही आपको चमत्कारी असर देखने को मिलेगा। अगर आप चाहें तो नींबू के छिलकों का प्रयोग कर सकते हैं। अगर आप नींबू के छिलकों को आप चाहें तो उसी से काम चला सकते हैं, नहीं तो छिलकों को आप दो दिन तक पानी में भिगो कर रख के उसको पानी डाल सकते हैं, नहीं तो नींबू के छिलकों का मिट्टी में दबा के काम चला सकते हैं। लेकिन मैं आपको बताऊंगी कि नींबू के छिलकों से नहीं काम चलाना है। अगर नहीं है तो उसके लिए है, आप उसके रस को एक चम्मच के करीब लेंगी और उसको आप मिट्टी में डालेंगी, अप्लाई करेंगी तो बहुत बड़ा उसको असर देखने को मिलेगा आपको। चाहे जिस रूप में आप डालिए आपको फ़ायदा मिलेगा ही मिलेगा। तो मैं अभी अप्लाई करना आपको बताऊंगी, उससे पहले मैं इसका मतलब क्या-क्या इससे फ़ायदे वो बता देती हूँ। तो इसको डालने से जो पत्तियाँ पीली होती हैं वो सही हो जाती हैं। देखिए, ये तो पत्तियाँ पीली होना तो नेचुरल चीज़ होती है, वो तो समय अनुसार एक आना है तो एक जाना ही है। लेकिन एक बिना समय का जो पीली होती हैं वो ठीक हो जाएंगी, और दूसरा पत्तियां जो अपने ग्रीनरी खो देती हैं वो ठीक हो जाएंगी। जो ये पत्तियों पर नस नस दिखने लगता है, एकदम लाइट कलर का हो जाता है, वो समस्या दूर हो जाएगी। देखिए, मिट्टी में एसिडिक की कमी होने से ओरिजिनल कलर अपना खो देती हैं पत्तियां। तो हर महीने एक बार आप ज़रूर डालिए और इसका आप बहुत बम्पर वाला फ़ायदा उठाइए। नींबू में एनपीके, पोटास, फास्फोरस प्रचुर मात्रा में होता है, जिससे हमारी मिट्टी एसिडिक हो जाती है नींबू डालने से। तो देखिए, नींबू का रस एक चम्मच ज़रूर डालिए, नहीं है तो उसके छिलकों से आप काम चला सकते हैं। जो ये नसें दिख रही हैं ये बिल्कुल नहीं दिखेंगी। तो हाइब्रिड गुड़हल बहुत जल्दी बीमार पड़ जाता है, तो उसकी देखिए विशेष केयर होती है। और इसे ओवरलोड फर्टिलाइज़र डालेंगे उसके कारण भी हो जाता है। तो इसे कोई फर्टिलाइज़र न डाल के आप वही एक डालेंगे तो इससे आपका पौधा स्वस्थ रहेगा और भर भर के फूल देगा। कभी पत्तियाँ पीली नहीं होंगी, गुड़हल की कलियाँ खिलकर ही गिरेंगी, कभी बीमार होगा ही नहीं। पत्तियों की साइज़ भी बड़ा रहेगा। कभी कभी ऐसा देखेंगे कि ब्रांच दिखता है, पत्तियाँ एकदम छोटी छोटी झिन्नी झिन्नी दिखती हैं, लगता है जैसे मूसी में घुसी पड़ी हैं, निकलेंगी नहीं बाहर, पत्तियों का भी साइज़ गड़बड़ हो जाता है। तो वो समझिए कि उसके जड़ों का विकास नहीं होता, उसके कारण भी होता है। तो देखिए इसको डालने से थोड़ी सी इसके जड़ों का भी विकास होती है, मिट्टी में उर्वरा शक्ति आती है। बहुत सारे ऐसे फ़ायदे हैं जिसको काउंटिंग कराना बहुत मुश्किल होता है इस छोटे से वीडियो में। तो छोटे से वीडियो में छोटी सी जानकारी आपके लिए बेहतर है फ्रेंड। तो इतना आप यूज करिए और उसका आपको असर देखने को बहुत जल्दी एक हफ्ते में दिख जाएगा। तो वो मेरा है नींबू। तो चलिए मैं नींबू दिखाती हूँ, उसको फिर अप्लाई करना बताती हूँ। तो चलिए मेरी वीडियो में बने रहिएगा। तो ये नींबू है, इसको मैं कट करके इसको निचोड़ के कटोरी में रख लूँगी। उसके बाद मैं दिखाती हूँ कि मैं इसको अप्लाई कैसे करूँगी। तो सेम प्रोसेस अब उसी तरह अप्लाई करें। डायरेक्ट नींबू के रस को मत प्लांट में डालें, उसका भी साइड इफ़ेक्ट होता है। तो देखिए मैंने एक गिलास के करीब पानी भर लिया। अब इसमें एक चम्मच के करीब मैं नींबू का रस डालूँगी और उसको अच्छे से मिला के और प्लांट की मिट्टी के ऊपर से मैं अप्लाई कर दूँगी। तो देखिए मैं ऐसे मिला ली हूँ। और चलिए तो मेरी जो प्लांट की मिट्टी है वो थोड़ी सी गीली है, मैंने शाम को पानी डाला था, तो गीली होने के कारण मैं इसकी खुदाई नहीं कर रही हूँ। मैं पहले ही खुदाई वगैरह कर चुकी थी, धूप दिखा चुकी थी। तो आप इसमें डायरेक्ट ऐसे अप्लाई कर सकते हैं। और जो इसका अबाड़ कबाड़ इसमें गिरा रहता है, फूल की सूखी की पत्तियाँ, उसको निकाल के फेंक देखिए, फेंक दीजिएगा, क्योंकि ये फंगस का कारण होती हैं। ये फंगस उत्पन्न करती हैं, उसके कारण भी पत्तियाँ पीली होती हैं। चलिए तो दिखाते हैं मैं और किस प्लांट में अप्लाई करने वाली हूँ। तो एक चम्मच के करीब मैंने और ले लिया और ये मेरा चौबीस इंच का गमला है, तो मैं उसमें अप्लाई करूँगी, क्योंकि उसमें दिखाऊँगी कि उस पत्तियों का मतलब साइज़ क्या हो गया है और पत्तियाँ दिखती कैसे हैं। तो ये देख सकते हैं पत्तियों की नस टाइप के दिख रही है और ये मेरा बीमार हो रहा है पौधा, तो इसको मैं डालूँगी एक चम्मच ये नींबू का रस, तो वो ठीक हो जाएगा। तो आप नीचे देखिए ये पत्तियाँ देख रहे हैं ना, बिल्कुल ये ओरिजिनल कलर गुम कर दी हैं और पत्तियों का साइज़ भी छोटा हो गया, ब्रांच भी सूख रहा है। इसको डालने से ये सारी समस्याएँ दूर हो जाएंगी और आपको पंद्रह दिन में बहुत बड़ा इसका असर आपको देखने को मिलेगा फ्रेंड। तो आप देख सकते हैं मैंने इसको ऐसे करके अप्लाई इसमें कर दिया है। ऐसे आप भी अप्लाई करिए और आपका पौधा बहुत ही स्वस्थ रहेगा, खुशनुमा रहेगा। तो तो फ्रेंड, या तो आप इस चाहें तो ये जो नींबू का छिलका बचा है, थोड़ा बहुत इसमें नींबू है, तो आप चाहें तो इसको ऐसे मिट्टी में भी दबा देंगे तो इसका असर आपको देखने को मिल जाएगा। तो मैं मिट्टी में तो दबाऊंगी नहीं, क्योंकि मैंने ऑलरेडी अप्लाई कर दिया है इसका लिक्विड, तो मैं किसी और प्लांट में इसको अप्लाई कर दूंगी, क्योंकि इसके मैं नींबू के छिलकों को भी नहीं फेंकती हूँ। तो जिसमें मैं लिक्विड नहीं बना के डालती हूँ तो उसमें मैं ये नींबू के छिलकों को दबा देती हूँ। जो कम बीमार पौधा रहता है तो उसमें मैं नींबू के छिलकों को दबाकर और काम चला लेती हूँ। तो वीडियो मेरी पसंद आए फ्रेंड तो प्लीज़ एक like, subscribe, comment and share जरूर करिएगा फ्रेंड। तो वीडियो को एंड करते हैं, बाय, thank you.